हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna और आज मैं आपको बताने वाला हूँ SEMrush क्यों मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है और क्यों मेरा फेवरेट सॉफ्टवेयर है seo करने के लिए। तो आज की वीडियो एंड तक देखना और आपके लिए एक सरप्राइज भी है, आप भी यूज़ कर पाओगे SEMrush को कुछ ज़्यादा टाइम के लिए। आप समझ पाओगे कि आपको seo अपनी बिजनेस के लिए या फिर अपनी वेबसाइट के लिए किस तरीके से करना है। तो मैं सबसे पहले खोल लेता हूँ SEMrush को। ये देखो मैंने खोल लिया है। अब ये मेरे पास गुरु प्लान है, आप खरीद सकते हैं अगर आपको खरीदना है तो, वरना आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक मिल जाएगा जहाँ पे आपको 14 दिन का फ्री ट्रायल मिलेगा। 14 दिन आप आराम से SEMrush को समझ सकते हो, अपने बिजनेस के ऊपर अप्लाई कर सकते हो और अगर आपको अच्छा लगता है उसके बाद ले सकते हो, वरना ऑल्टरनेटिव तो आपके पास है ही कि आप अगली बार दोबारा जीमेल आईडी बनाओ और उसके ऊपर आप फिर से यूज़ कर लो। पर मेरे हिसाब से फ्रूटफुल है, मैं खरीद के रखता हूँ क्योंकि मेरा मानना है कि ये वैल्यू फॉर मनी आइटम है। एक बार खरीदना होता है और आपको अच्छे seo results देते हैं। मैं अपने क्लाइंट के लिए भी यूज़ करता हूँ, अपने लिए भी ये यूज़ करता हूँ। तो अभी ये एक नया प्रोजेक्ट है हमारा बाली चलो, उसके ऊपर काम कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम, सबसे पहले यहाँ पे ना प्रोजेक्ट लिखा हुआ आता है, मेरे को प्रोजेक्ट पे जाना होता है। प्रोजेक्ट पे जाने के बाद मुझे नया प्रोजेक्ट ऐड करना होता है। तो मैंने अपना नया प्रोजेक्ट ऐड कर रखा है, मान के चलते हैं Lapaas, ठीक है। अब मैं आपको पूरी अपनी Lapaas की स्ट्रेटजी दिखाऊंगा कि मैं किस तरीके से कर रहा हूँ। मैं Lapaas पे क्लिक कर लेता हूँ। अब आपको कुछ चीज़ें करनी पड़ेगी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और उसी के हिसाब से आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। यहाँ पे साइट ऑडिट दिखाई दे रहा है आपको, पोजीशन ट्रैकिंग दिखाई दे रही है, ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन दिखाई दे रहा है, ये सब कुछ दिखाई दे रहा है। आपको इन सबको ऑन करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे सेटअप लिखा हुआ आ रहा है, ऐसे यहाँ पे भी सेटअप लिखा हुआ आएगा और आपको उसको ऑन करना पड़ेगा। करेंटली इसने मेरी पूरी वेबसाइट का ऑडिट कर लिया है। इसने मेरे जो भी कीवर्ड्स थे जो मैंने इसमें भर रखे हैं वो बता रहा है कि किसके अंदर मेरी रैंकिंग बढ़ रही है, किसमें घट रही है। इसने मेरी पूरी वेबसाइट का ऑन पेज चेक किया है और मुझे सजेशन भी दिया है कि मैं किस तरीके से इंप्रूव कर सकता हूँ। इसने जो बैकलिंक की बात करके चलते हैं लोग, इसने मेरे बैकलिंक के बारे में बता दिए। मेरे कुछ बैकलिंक्स बने हुए हैं जो कि गंदे हैं और मुझे हटाने चाहिए उनको। गूगल सर्च कंसोल में जाके मुझे उसको डिसअवाउ करना पड़ेगा। साथ में मुझे ये पीपीसी के बारे में बताता है। अभी मैं पेड एड्स नहीं चला रहा तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ रही है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, सबसे पहले इस पर मैं क्लिक करता हूँ ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन आइडियाज़ के ऊपर। अब देखो आपको मज़ा आ जाएगा ये चीज़ देख के। अब इसका कहना है कि पोटेंशियली मैं इतना ट्रैफिक ला सकता हूँ और करेंटली मैं इतना ट्रैफिक ला रहा हूँ अपनी वेबसाइट के ऊपर ऑर्गेनिकली। मैं इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट ला सकता हूँ अगर मैं इनके आइडियाज़ को मान के चलूँ तो। तो मैं नीचे जाता हूँ, तो यहाँ पे उन्होंने मेरी पूरी वेबसाइट को स्कैन कर रखा है, हर एक पेज का ऑप्टिमाइजेशन किया है। जैसे मान के चलते हैं cafe coffee day case study के बारे में बात करके चलते हैं, पोटेंशियली मैं इस पर इतनी वॉल्यूम ला सकता हूँ। तो ये इसने आइडियाज़ दे रखे हैं मेरे को, मैंने 7 आइडियाज़ के ऊपर क्लिक किया। अब ये मुझे पूरी बता रहा है स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। मैं आपको पढ़ के नहीं सुना रहा कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। अब ये मेरे को पूरी स्ट्रेटजी बता रहा है आपको क्या क्या करना चाहिए, कौन से कौन से कीवर्ड्स को भरना चाहिए, टाइटल में क्या डालना चाहिए, कहाँ पे क्या डालना चाहिए, आपने सर्च फीचर के लिए ऑप्टिमाइज़ कर रखा या फिर नहीं कर रखा, आपको सारी चीज़ें बताए गए। तो एक तरीका ये होता है। दूसरा तरीका क्या होता है, मैं यहाँ पर जाके आइडियाज़ के ऊपर क्लिक कर सकता हूँ।
अब यहाँ पे मुझे सब पे आइडियाज़ बताएगा किस किस पेज के अंदर आप क्या क्या इंप्रूव कर सकते हो, पर मेरा मानना है सीधा ऑप्टिमाइजेशन आइडियाज़ के ऊपर जाना है और आपको एक एक पेज को इंप्रूव करने की कोशिश करनी है। किस किस कीवर्ड पे हम रैंक कर सकते हैं, वो सारे कीवर्ड हमको बता रहा है जिसपे पोटेंशियली अगर हम चाहे तो रैंक कर सकते हैं। एक चीज़ का मेरा सजेशन रहेगा, ब्लाइंडली इस पर ट्रस्ट मत करना। अगर इसने कहा है कि ये कीवर्ड है आपके लिए, आप कर सकते हो, कई बार वो कीवर्ड हमारे लिए होते ही नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के लिए स्वॉट एनालिसिस का जो मेरा पेज है, इसके अंदर ये मेरे को कह रहा है कैसे करते हैं, कैसे करते हैं, कोई मेरे लिए कीवर्ड नहीं है, तो मैं इसके ऊपर ऑप्टिमाइजेशन करके कुछ नहीं ले सकता, तो मेरे लिए कीवर्ड नहीं है। तो मुझे आइडियाज़ को हमेशा समझना है कि कौन से कौन से आइडियाज़ मेरे लिए रेलेवेंट है, कौन से कौन से नहीं है। तो मेरी पूरी वेबसाइट को उसने एक तरीके से ऑडिट कर दिया। अगर मैं पूरी दुनिया की बात करने चलूँ तो SEMrush one of the best keyword research tool माना जाता है, तो मैं भी इसी को बेस्ट मानता हूँ, मैं भी हमेशा इसी को यूज़ करता हूँ, चाहे मैं अपने स्टूडेंट से बात करूँ, चाहे कहीं पे भी करूँ, मैं अपने क्लाइंट की रिसर्च भी इसी पे करना पसंद करता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं जाता हूँ डिजिटल मार्केटिंग मार के देखते हैं, तो यहाँ पे भी ये सब कुछ वही चीज़ें दिखाता है जो कि बाकी आपको टूल्स दिखाते हैं। इसमें आपको क्वेश्चंस भी इकट्ठे मिल जाते हैं, रिलेटेड कीवर्ड्स भी मिल जाते हैं और कीवर्ड के वेरिएशंस भी मिल जाते हैं। मैं आपको यहाँ पे कीवर्ड रिसर्च करना नहीं सिखा रहा, कीवर्ड रिसर्च किस तरीके से करते हैं मैंने इसके ऊपर पहले से वीडियो बना रखी है, वहाँ पे जाके देख सकते हो। मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ कैसे करना है। जैसे कि मान लो हमने इसी को खोल लिया कीवर्ड वेरिएशन के ऊपर, अब हमारे पास बहुत सारे कीवर्ड वेरिएशंस आ गए। अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर मैं ना फिल्टर लगा सकता हूँ। मैं एडवांस फिल्टर पे जाऊँगा, एडवांस फिल्टर में जाके मैं चाहूँ तो फिल्टर लगा सकता हूँ जहाँ पे मैं कीवर्ड डिफिकल्टी को और वॉल्यूम को छेड़ सकता हूँ। मैं आपको डिटेल में नहीं समझा रहा, पहले वाली वीडियोस देख लेना, आपको बेटर समझ में आएगा। तो मैं कीवर्ड डिफिकल्टी कर देता हूँ मैक्सिमम 60 तक की, और मिनिमम वॉल्यूम होनी चाहिए 1000 की, मतलब 1000 का मंथली सर्च ट्रैफिक होना चाहिए और डिफिकल्टी मैक्सिमम 60 तक होनी चाहिए। अप्लाई करते हैं तो मेरे पास ये सारे कीवर्ड्स आ गए। अभी करेंटली दो ही आ रहे हैं, तो digital marketing agency New York, digital marketing New York. तो ये पोटेंशियल कीवर्ड है जिसके ऊपर मैं रैंक कर सकता हूँ अगर मैं करना चाहूँ तो, अगर मेरे लिए पोटेंशियली ये कीवर्ड है तो। बाकी अगर मैं यहाँ पे जाके कंट्री में इंडिया कर देता हूँ तो यहाँ पे अब मुझे ज़्यादा बेटर चीज़ें मिल जाएगी कि क्या है क्या नहीं है, कौन से कौन से कीवर्ड इस पर मैं पोटेंशियली रैंक कर सकता हूँ। यहाँ पे मुझे बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। मैं यहाँ पे घुस नहीं रहा कि कैसे करना है, किस तरीके से आपको कीवर्ड को समझना है, इंटेंट कैसे समझनी है, मैं उस पर नहीं जा रहा। मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि क्यों बहुत ज़्यादा अच्छा टूल है। तो मैं तो 90% तो उसको ट्रैकिंग के लिए यूज़ करता हूँ, कीवर्ड रिसर्च तो होता रहता है क्योंकि वो ऑन गोइंग प्रोसेस है। मैं 90% उसको ट्रैकिंग के लिए यूज़ करता हूँ। तो अभी मैं आपको फिर से एक और प्रोजेक्ट को ऐड करके दिखाता हूँ। मैं गया प्रोजेक्ट्स के ऊपर, अभी मेरे अंदर मैं शायद 10 प्रोजेक्ट्स डाल सकता हूँ। मैं गो टू प्रोजेक्ट लिस्ट के ऊपर गया, मैं यहाँ पे ऐड न्यू प्रोजेक्ट कर दिया। अगर आप चाहो तो अपने क्लाइंट का भी यहाँ पे भर सकते हो उसको ट्रैक करने के लिए कि वो क्या कर रहा है। हाँ, थोड़ी ज़्यादा डिटेल्स नहीं आई क्योंकि आपके पास उसका एनालिटिक्स का एक्सेस नहीं होगा, पर सही रहेगा। जैसे मेरी एक साइट है लेट्स ब्लॉगिंग, मैं उसको देख लेता हूँ कि उसमें हम क्या पोटेंशियली इंप्रूव कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डिटेल्स भर दी है लेट्स ब्लॉगिंग की। अब मैं क्रिएट कर देता हूँ।
अब आपके लिए मैं एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ, बाद में चाहे मैं डिलीट मार दूँ उसको, कुछ भी करूँ। अब देखो यहाँ पे सारे सेटअप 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 आ रहे हैं। ये सेटअप सेटअप करना मैंडेटरी है मेरे हिसाब से, अगर आप अपनी वेबसाइट का seo करना चाहते हो तो। तो अगर आपकी वेबसाइट है तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सेटअप के ऊपर क्लिक करना है। अब ये कह रहा है मैं आपकी पूरी वेबसाइट को क्रॉल करना चाहता हूँ, आपकी वेबसाइट के जो पेजेस है आप उसको कितने तक लिमिट करना चाहते हो। करेंटली मेरे हिसाब से हमारे पास ज़्यादा पेजेस नहीं होंगे तो मैं हज़ार ही कर देता हूँ। ये ईमेल कर देगा, अगर ज़्यादा टाइम लगता है ऑडिट करने के लिए तो ईमेल कर देता है कि हाँ ऑडिट हो गया है। पर मेरे हिसाब से ज़्यादा पेजेस नहीं है इस वेबसाइट के ऊपर, तो मैं स्टार्ट ऑडिट कर देता हूँ। अब ये चल रहा है, इसको चलने दो। अब मैं जाता हूँ ऑन पेज चेकर के ऊपर, मैंने सेटअप के ऊपर क्लिक किया। ये कह रहा है कहाँ पे आपकी टारगेटिंग है। मैं मान के चलता हूँ करेंटली मैं इंडिया के लिए कर रहा हूँ। अगर आप चाहो तो मल्टीपल भी बना सकते हो, आपकी मर्जी है कि इंडिया के लिए एक और बना दो, उसके लिए अलग बना दो, उसके लिए अलग बना दो। अगर आप कोई सिटी सिलेक्ट कर रहे हो सिटी भी कर सकते हो। पर करेंटली हमारी ये ब्लॉगिंग साइट है तो मैं इसके लिए कुछ नहीं कर रहा। मैं इसको फ़ोन के लिए कर रहा हूँ क्योंकि गूगल का मोबाइल फर्स्ट स्ट्रेटजी हो चुकी है। अगर आप फ़ोन के लिए रैंक करते हो तो आप हर जगह पर रैंक कर सकते हो। कंटिन्यू करते हैं। अब ये चेक कर रहा है मेरे पूरी वेबसाइट को कि हम क्या-क्या इंप्रूव कर सकते हैं। साथ के साथ इनके पास सोशल मीडिया ट्रैकर है, सोशल मीडिया पोस्टर है, ब्रांड मॉनिटरिंग भी बहुत अच्छा है। अभी मैं आपको Lapaas के ऊपर दिखाऊंगा ब्रांड मॉनिटरिंग कैसे मैं यूज़ करता हूँ। अब मैं ये देख रहा हूँ ऑप्टिमाइजेशन आइडियाज़, मैं क्लिक कर देता हूँ। अब इसने अगेन मुझे यही बताया कि आप हज़ार परसेंट से ऊपर कर सकते हो। करेंटली आपका ऐसा कुछ चल रहा है, मैं यहाँ तक ले जाऊँगा आपको। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, इस पेज के ऊपर बता रहा है G B WhatsApp download link, क्या है ये? मैं ऑप्टिमाइजेशन पे जाता हूँ। अब इसने मुझे बता दिया मुझे क्या-क्या करना चाहिए। तो पूरी पूरी स्ट्रैटेजी बना के देता है मेरे को ये, इसलिए मुझे पर्सनली ये पसंद है कि मुझे बैकलिंक्स बताता है कि कहाँ कहाँ पे मुझे बैकलिंक्स लेने चाहिए, और ये मुझे बताता है कि मेरे को अपने कंटेंट के अंदर किस किस कीवर्ड्स का यूज़ करना चाहिए। ये मुझे बताता है कि मुझे क्या-क्या और करना चाहिए, एच वन में क्या रखना चाहिए, मेटा में क्या रखना चाहिए। कुछ चीज़ें ऑप्टिमाइज होती है तो कुछ नहीं बताता। ये कहता है कि अपना टारगेट वर्ड आपको टाइटल के अंदर यूज़ करना चाहिए, जो कि मैंने नहीं कर रखा इसके हिसाब से। ओवरऑल मेरे हिसाब से तो भाई इससे बढ़िया कोई चीज़ नहीं है अगर आपको अपनी पूरी वेबसाइट को खुद से इम्प्रूव करना है तो। हम भी अपने क्लाइंट के लिए ऐसे ही करते हैं, स्टार्टिंग के अंदर उनकी कंटेंट लिखते रहते हैं, ब्लॉग्स डालते जाते हैं। जब कुछ टाइम हो जाता है, कुछ उनके पास पंद्रह बीस चालीस पचास ब्लॉग्स हो जाते हैं, तब हम उनको यहाँ पर डालते हैं और उनको पूरा ऑडिट करके देखते हैं कि किस तरीके से उनको और बेटर तरीके से इम्प्रूव किया जा सकता है। तो एक बार मैं फिर से प्रोजेक्ट के ऊपर जा रहा हूँ और आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं। ये ब्रांड मॉनिटरिंग को खोल के देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या बढ़िया चीज़ है। अब ब्रांड मॉनिटरिंग का मतलब है कि इसके हिसाब से Lapaas का जिक्र कहीं ना कहीं पे हुआ है। तो यहाँ पे बता रहा है यहाँ पे Lapaas का जिक्र हुआ है इस वेबसाइट के इस पेज के ऊपर, और इसका अथॉरिटी स्कोर है, और इन्होंने हमको बैकलिंक नहीं दिया है। तो मैं जाके इनसे बैकलिंक ले सकता हूँ और इनको कॉन्टैक्ट कर सकता हूँ। तो मेरे पास लिंक आ गया, मैं एक बार खोल के देखता हूँ। ये आ गई हमारे पास ब्लॉग, इसमें इनका कहना है कि कहीं पे Lapaas लिखा हुआ है। खोल के देखते हैं, रीड मोर।
कंट्रोल एफ Lapaas, ये आ गया Lapaas. तो इनका कहना है यहाँ पे Lapaas का जिक्र हो रखा था, मुझे लॉजिकली लिंक मिलना चाहिए था, पर मुझे लिंक नहीं मिला। बिल्कुल सही बात है। तो मैं क्या करूँगा, मैं जाके इनसे कांटेक्ट करूँगा और इनको बताऊँगा कि ये जो पेज है इसके अंदर मेरा जिक्र हो रखा है और आप मुझे लिंक दे सकते हो। फ्री में बैकलिंक मिल गया बिना कोई मेहनत करे, और इनके हिसाब से इसकी अथॉरिटी भी ठीक है, तो मेरा फ़ायदा हो सकता है। पर मैं लॉजिकली देखता हूँ कि इस वेबसाइट का कुछ ट्रैफिक होना चाहिए, पर इसका वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं है। इसके दो तीन रीज़न हो सकते हैं, पर अभी अवेलेबल नहीं है तो मैं रिस्क नहीं लूँगा। नीचे जाएंगे, अथॉरिटी स्कोर कैलकुलेट कर रहा है, इसका पता नहीं है, इसका पता नहीं है। अगर मैं चाहूँ तो एडवांस फिल्टर पे क्लिक करूँगा, ट्रैफिक पे क्लिक करूँगा और मुझे हाई ट्रैफिक वाले ही चाहिए एग्जांपल के लिए। तो यहाँ पे Sahil Khanna का जिक्र हो चुका है, तो मैं जाके चेक करूँगा ये Sahil Khanna मैं ही हूँ या फिर कोई और है। अगर मैं ही हूँगा तो मैं अगेन बैकलिंक की डिमांड करूँगा। यहाँ पे दिखा रहा है Lapaas Organics private limited को इनकॉर्पोरेट किया है, बेसिकली हमारे नाम का कोई मिसयूज़ कर रहा है वेस्ट बंगाल के अंदर। ऑल्दो हमने Lapaas को ट्रेडमार्क करा रखा है तो इतनी टेंशन की बात है नहीं मेरे हिसाब से। तो नीचे चलते हैं, top best WordPress site updated, यहाँ पे भी Lapaas का जिक्र हो रखा है, यहाँ पे ट्रैफिक भी हाई है और देखा जाए तो अथॉरिटी स्कोर भी सही है और वेबसाइट भी ठीक है। तो मुझे यहाँ से लॉजिकली बैकलिंक लेना चाहिए। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, इस लिंक को खोलूँगा और यहाँ पे जाके अपने बैकलिंक की डिमांड करूँगा, कंपनी से बात करूँगा। अगर नहीं होगा तो वो मेरा शायद पैसे लेके या फिर ऐसे में भी मेरे को बैकलिंक दे सकते हैं। तो मेरे को मेंशंस बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। अब चलते हैं इसकी और बढ़िया चीज़ों की तरफ। ये आ रहा है seo content template. अब ये भी आपको पूरी पकी पकाई खिचड़ी देता है। जैसे कि मान के चलते हैं मुझे कंटेंट लिखना है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर, ठीक है, और मुझे वो जो optimise कराना है वो मान के चलते हैं मुझे इंडिया में कराना है। मैंने इंडिया लिख दिया। रीजन मुझे सारे रखने हैं, मैंने जाके क्रिएट seo template पे क्लिक कर दिया। अब ये टॉप टेन राइवल्स को चेक करेगा, उनके कीवर्ड्स जाके चेक करेगा इस कीवर्ड के ऊपर, और मुझे पूरी पूरी टेम्पलेट बना के देगा मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। ये बता रहा है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर ये सब लोग रैंक करते हैं, ये सारे कीवर्ड्स मुझे अपने ब्लॉग के अंदर डालने चाहिए, यहाँ यहाँ से मुझे बैकलिंक लेना चाहिए, मेरे को अपना रीडेबिलिटी स्कोर इतना रखना चाहिए। अभी रीडेबिलिटी स्कोर दिखाऊंगा मैं कहाँ से देखते हैं, कम से कम मुझे इतने वर्ड्स का लिखना चाहिए। उसके बाद नीचे दिखा रहा है कि मेरे कॉम्पिटिटर्स कैसे दिखाई देते हैं। इससे मुझे पता लगता है कि मुझे जो अपना टाइटल लिखना है, लिंक लिखना है और डिस्क्रिप्शन लिखनी है वो कैसी लिखनी है। मैं नीचे जाता हूँ, ये सारे के सारे मुझे दिखा देगा। अब नीचे जाने के बाद ये दिखा रहा है मुझे बेसिक रिकमेंडेशन। इसमें बता रहा है मुझे टाइटल के अंदर क्या चीज़ का ध्यान देना है, मेटा के अंदर क्या देना है, एच वन के अंदर क्या देना है, टेक्स्ट के अंदर क्या देना है। पूरी पकी पकाई खिचड़ी दे दी इसने मेरे को, और क्या चाहिए। अब दूसरी चीज़ आती है राइटिंग असिस्टेंट। बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है कंटेंट लिखने के लिए, उनको समझ में नहीं आता यार मैं कंटेंट किस तरीके से लिखूं। तो जैसे मेरे को यही लिखना है, तो मैंने करा क्विक चेक, ये खुल गया मेरे पास। अब देखो, अब जैसे जैसे मैं इस पर कंटेंट लिखता जाऊंगा ये मेरे कंटेंट को रेट करता रहेगा अपने हिसाब से कि आपकी रीडेबिलिटी कैसी है, आपका एसक्यू स्कोर कैसा है, आपकी टोन कैसी है, कैसी है। तो मैंने इसको बता दिया था मेरा टारगेट कीवर्ड जो है डिजिटल मार्केटर है, तो इसने मेरे को बता दिया था तेरे रिकमेंडेड कीवर्ड्स क्या क्या है। अभी मुझे अपने आप ही मजबूर करेगा कंटेंट लिखने के लिए कि भाई आपको seo optimise content बनाना है। यहाँ पे मुझे प्लेगरिज्म चेक का ऑप्शन देता है कि मैं अगर चाहूँ तो इस कंटेंट को प्लेगरिज्म वाले चेक कर सकता हूँ कि कहीं से कॉपी पेस्ट तो नहीं हो रखा। तो मेरे पास इसका कोई और टूल है जो कि मेरे पास अनलिमिटेड है, तो मैं वहाँ से यूज़ करता हूँ। इसमें सिर्फ पाँच ही मिलते हैं तो मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता, इनफैक्ट मैं यूज़ ही नहीं करता क्योंकि मेरे पास दूसरा सॉफ्टवेयर है, वहाँ पे मैं प्लेगरिज्म चेक कर लेता हूँ, वहाँ पे मेरे पास अनलिमिटेड है। तो यहाँ पे ये जो चीज़ देता है ना मेरे को, ये तो मज़ा आया था ये चीज़ देख के। इसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होते हैं और बहुत ज़्यादा पता लगता है कि मुझे कॉन्टेंट किस तरीके से लिखना है। तो चलिए, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा कितना अच्छा टूल है SEMrush। मैं तो पर्सनली यूज़ करता हूँ, आप भी चाहो तो थोड़ा एक्सप्लोर करो। मैं नीचे लिंक दे दिया है, चौदह दिन का ट्रायल है, जाके चेक करो, बहुत मज़ा आएगा। चौदह दिन आप अगर आप खेलोगे भी तो भी आपको बहुत ज़्यादा खुल जाएगा। एक दो दिन में मैं आपको वीडियो भी बना के दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको एक वेबसाइट बनानी है बेसिक सी, और उस पर आप ब्लॉग्स को डाल सकते हो। तो आपके पास चौदह दिन का ट्रायल भी आ जाएगा और साथ के साथ आपके पास वेबसाइट भी आ जाएगी, तो आप कुछ भी कंटेंट लिख लिख के आप काम कर सकते हो। तो बहुत सारे लोगों ने हमारा seo कोर्स ज्वाइन नहीं किया था, उनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो रही है कि आप भी कुछ ना कुछ काम कर सकते हो। यहाँ पे अगर खुद कर करके सीखोगे हाँ थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, पर जो सीखोगे ना वो खुद की नॉलेज होगी। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ टूल को एक्सप्लोर करना है। जैसे आप इस टूल को एक्सप्लोर कर लेते हो सारा का सारा, उसके बाद अगर आप चाहो तो आप जो मैं आपको वेबसाइट का ट्यूटोरियल बताऊंगा वहां पे जाके आप वेबसाइट बना सकते हो। वेबसाइट बनाने के बाद आपकी मर्जी है आपको क्या करना है, आपको कंटेंट डालना है, आपको अपने बिजनेस की वेबसाइट बनानी है, आपको किसी भी डायरेक्शन के ऊपर जाना है, आपको उसके बाद कोई seo कोर्स लेना तो आप वो भी ले सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।